Virat Kohli के इंग्लैंड के पहले दो टेस्ट मैचों से हटने पर BCCI का कड़ा संदेश। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड BCCI ने सोमवार को घोषणा की कि स्टार बल्लेबाज Virat Kohli व्यक्तिगत कारणों का हवाला देते हुए इंग्लैंड के खिलाफ पहले दो टेस्ट मैचों से बाहर हो गए हैं। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड BCCI ने सोमवार को घोषणा की कि स्टार बल्लेबाज Virat Kohli व्यक्तिगत कारणों का हवाला देते हुए इंग्लैंड के खिलाफ पहले दो टेस्ट मैचों से बाहर हो गए हैं। एक आधिकारिक बयान में BCCI ने कहा कि कोहली ने अपनी अनुपस्थिति के संबंध में कप्तान Rohit Sharma और टीम प्रबंधन से बातचीत की और क्रिकेटर को अपना समर्थन दिया। BCCI ने अपने आधिकारिक बयान में कहा, Virat Kohli ने व्यक्तिगत कारणों का हवाला देते हुए भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड BCCI से इंग्लैंड के खिलाफ आगामी Test Series के पहले दो टेस्ट से हटने का अनुरोध किया है। बयान में आगे कहा गया, विराट ने कप्तान Rohit Sharma, टीम प्रबंधन और चयनकर्ताओं से बात की है और इस बात पर जोर दिया है कि देश का प्रतिनिधित्व करना हमेशा उनकी सर्वोच्च प्राथमिकता रही है, लेकिन कुछ व्यक्तिगत स्थितियां उनकी उपस्थिति और पूरे ध्यान की मांग करती हैं। कोहली व्यक्तिगत कारणों से अफगानिस्तान के खिलाफ पहला टी बीस मैच नहीं खेल पाए और इससे पहले वह दक्षिण अफ्रीका में एक इंट्रा स्क्वाड मैच भी नहीं खेल पाए क्योंकि उन्हें लंदन जाना था। BCCI के बयान में मीडिया को उनके व्यक्तिगत कारणों की प्रकृति पर अटकलें लगाने से बचने के लिए भी कहा गया और कहा गया कि आने वाले दिनों में कोहली के प्रतिस्थापन की घोषणा की जाएगी। BCCI उनके फैसले का सम्मान करता है और बोर्ड और टीम प्रबंधन ने स्टार बल्लेबाज को अपना समर्थन दिया है और टेस्ट श्रृंखला में सराहनीय प्रदर्शन करने के लिए टीम के बाकी सदस्यों की क्षमताओं पर भरोसा है। BCCI मीडिया और प्रशंसकों से अनुरोध करता है कि इस दौरान Virat Kohli की निजता का सम्मान करें और उनके व्यक्तिगत कारणों की प्रकृति पर अटकलें लगाने से बचें। ध्यान भारतीय Cricket Team के समर्थन पर रहना चाहिए क्योंकि वे टेस्ट श्रृंखला में आगामी चुनौतियों का सामना कर रहे हैं। बयान समाप्त हुआ।